दमाद पॉलिटिक्स पर मेनका गांधी का वार राहुल राजनीती से लेब ब्रेक वेटे वरुन पर क्या बोली मेनका सुल्तानपूर से बिजेपी में द्वार मेनका गांधी कॉंग्रेस पार्टी पर पूरी तरह से हमलावर दिखी मेनका गांधी ने कॉंग्रेस पर जम कर तंज तो कसे ही उनके निशाने पर सोनिया गांधी के दमाद और प्रियांका गांधी के पती रोबर्ट वाडरा रहे मेनका गांधी ने दमाद पॉलिटिक्स पर हमला किया है मेनका गांधी ने कहा कि देश दमादों से आगे बढ़ चुका है गौरतलब है रोबर्ट वाडरा को लेकर ये कयास लगाये जा रहे हैं कि वो अमेठी लोग सवासीट से चुनावी मैदान में उतर सकते हैं वाडरा का भी इस मामले में बयान आ चुका है लेकिन उन्होंने ये साफ नहीं किया था कि वो अमेठी से चुनाव लड़ेंगे या नहीं इनी कयासों के बीच जब मेनका गांधी से वाडरा के बारे में सवाल किया गया तब मेनका गांधी ने साफ तोर पर कहा कि उन्हें राजनीती का अनुभाव नहीं है वहीं देश दमादों से आगे बढ़ चुका है मेनका गांधी ने इंडिया टीवी न्यूज चैनल को दियेगा इस इंटर्वियू में ये बाते कहीं इसी के अधार पर मेनका गांधी का ये बयानब सुरखियां बटोर रहा है वादरा के बाद मेनका गांधी ने राहूल गांधी को भी निशाने पर लिये लिया राहूल गांधी को उन्होंने राजनीती से ब्रेक लेने तक की सलादे डाली इतना ही नहीं मेनका गांधी ने पूरे कॉंग्रेस पार्टी को ही नसिहत दे डाली उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस तभी आगे बढ़ सकता है जब उनके पास कोई बड़ा आइडिया हो या फिर कोई बड़ा नेता हो वहीं जब मेनका से सवाल किया गया कि ऐसे कयास लगाय जा रहे हैं कि पिरियांका गांधी राय बरेली से चुनाओ लड़ सकती हैं जिसपर मेनका गांधी ने एक तरह से चैलेंजिंग लेंग्वेज में कहा कि वो आएं तो सही हलाकि उन्होंने ये भी कहा कि राय बरेली से उनकी दादी उनकी माँ चुनाओ लड़ चुकी हैं ऐसे में राय बरेली सीट पर उस परिवार का असर तो रहेगा ही गौर तलब है कि पिली भीत से मेनका गांधी के वेटे वरुन गांधी का टिकट कट चुका है ऐसे में मेनका से सवाल करना तो बनता ही है इंडिया टीवी के इंट्रिव्यू में उनसे वरुन गांधी को लेकर भी सवाल किया गया जिसपर मेनका पुरी तरह से राजनितिक जवाब देकर सवाल को टाल गई उन्होंने कहा कि वो अपनी पार्टी के फैसले को लेकर कोई भी टीकाटी पड़नी नहीं करेंगी हालाकि उसे वरुन गांधी और कांग्रेस को लेकर भी सवाल पूछे गए जिस पर उन्हेंने कहा कि उन्हें इस बारे में कुछ भी नहीं मा यूसी है इस ख़बन बस इतना ही बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें वन इंडिया हिंदी के साथ